स्वागत है गाइस आप सबका हमारे चैनल पे। मैं हूं Akash Singh और अभी हम लोग हैं वर्ल्ड लीग में। तो गाइस हमारे अगेंस्ट एक Darkrai यूज़र है और हमारे पास एक भी Darkrai स्टॉपर नहीं है। वी I P zero में मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता हूँ अगेंस्ट Darkrai, इसीलिए मैं कभी लड़ता नहीं हूँ। पर लक देखते हैं, अगर डार्क बोर्ड मिस होता है और गेंगार का जी मूव लगेगा तब हम लोग ट्राई करेंगे, नहीं तो ट्राई करने का कोई फ़ायदा होगा नहीं, ठीक है। तो मैं वेट कर रहा हूँ कब जी मूव हिट हो और Darkrai का कोई डार्क बोर्ड मिस हो। सेकेंड Pokemon में गारचॉम्प लेके आता हूँ और सबसे पहले हम लोग लगाएंगे प्रोटेक्ट, ताकि अगर वो जी मूव यूज़ करे वो हो जाए वेस्ट। पर बंदा निकला चालाक। Next so sorry guys, sticky web use किया गया। अब मैं जी मूव लगाता हूँ ताकि हिट हो जाए और डैमेज उसे पड़े, पर उसका जी मूव हम पे पड़ा और हम स्लीप। हमारी टीम में और कोई ऐसा Pokemon नहीं है जो Darkrai को रोक सके, सब स्लीप के हाथों चढ़ जाएंगे और उसका कोई ना कोई Pokemon हमें ख़त्म कर देगा। तो मैं यहाँ पर टाइम सेव करता हूँ, मैं ओपोनेंट को देता हूँ कि हाँ आप लकी रहे, आप एक्चुअली जीते हो। मैं अनलकी रहा क्योंकि मैं अनलकी नहीं हूँ, ये एक्सक्यूजेस है गाइस, क्योंकि अभी तक मैंने अपना Darkrai स्टॉपर बनाया नहीं है। पर जिस दिन बन जाएगा उस दिन मेरे को Darkrai और बचने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। ये प्रॉब्लम है मेरे लिए बहुत बड़ा। मैं स्नोलेक्स है मेरे पास काफ़ी, मैं बना सकता हूँ, पर जब तक मैं लेवल हंड्रेड नहीं पहुँचता स्नोलेक्स का कोई फ़ायदा होता ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि गेंगार आपको ट्रैप कर लेगा और मार देगा। और उससे बचने का एक ही तरीका होता है, वो होता है फिशर, ठीक है, अगर स्नोलेक्स की बात करें तब। बाकी और कोई Pokemon लुकारियो मैंने सोचा स्पेशल अटैक टाइप रखा जाए, पर इतना अच्छा टर्नआउट हो नहीं रहा था। तो इस बार देखते हैं गाइस, इस बार फिर से हम जॉन विक के अगेंस्ट है, फिर से रीमैच। इस बार लगाएंगे फिर से हम लोग रिक्स लेंगे, जी मूव में लगाऊंगा। एक बार अगर हिट हो जाता है ना भाई जी मूव, मैं इस बंदे का डैम स्पैम ख़त्म कर दूंगा। मैं इसको दिखाऊंगा कि ये स्पैम सिर्फ हम ही करते हैं यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर हो चुका है, यहाँ पर बाजी हो चुकी, पलट चुकी है गाइस। लिटरली मेरे को इतना ज़्यादा मज़ा आया जब ये हुआ मेरे उसके साथ। अब मैं जल्दी से लुकारियो लेके आता हूँ। अब लुकारियो इसलिए लेके आते हैं क्योंकि भाई उसका डिफेंस आला दर्जे का है, तो उसके टीम में ऐसा कोई Pokemon भी नहीं है जो एक दो हिट में ख़त्म कर दे। एटलीस्ट तीन हिट तो लगेंगे अगर उनका अटैक भी बूस्ट हो जाए तब भी, चाहे वो स्वॉम्फर्ड ही क्यों ना हो। नहीं, स्वॉम्फर्ड अगर जी मूव उसका मैक्स हो जाए, I mean attack plus two हो जाए तो दो हिट में ख़त्म कर देगा, पर पालकिया वगैरह नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो अब मैं लेके आ चुका हूँ अपना गेंगा, टॉन्ट लगाने की कोशिश, पर हम सो चुके हैं। कोई नहीं, हमारा काम तो यहाँ पर हो चुका है, जो मैं चाहता था वो हो चुका है। बस मैं गेंगार लेके आया हूँ ताकि उसका टर्न वेस्ट किया जाए और कोई बेकार Pokemon हमारा ना मरे। इसके अगेंस्ट में मेरा गेंगार ज़्यादा यूज़फुल है नहीं, क्योंकि उसकी टीम में कोई स्टार Pokemon नहीं है अदर देन Darkrai. और रही बात स्वॉम्फर्ड की, तो पाँच फिशर स्लैश खत्म होने के बाद वो भी ख़त्म ही हो जाएगा, तो उसके लिए भी थोड़ा गेंगार बचा लेता हूँ। और गया Darkrai. अब उसकी टीम में से कोई Pokemon नहीं जी मेरे मोबाइल को रोक पाए, तो मैं वही लेके आता हूँ सबसे पहले। सो डांस प्लस टू, उसके बाद एक एक जी मूव, सारे खत्म। हालांकि हम स्लो रहेंगे, स्टिकी वेब का असर है, पर मैं नेचुरली स्लो, उसको स्टिकी वेब यूज़ करने की ज़रूरत थी भी नहीं। मेरा मेरा स्पीड जो ऐसे ही सिक्स के सेवन के के आसपास है, तो ये ऐसे ही आप बेकार में स्टिकी वेब यूज़ करते हो हमारे अगेंस्ट। फाइनल गेम बीट, पंद्रह के एच पी हमारी गई, पर आप पोपट मर गए। और दूसरी अच्छी बात यह है कि हमारे पास रेस्ट है, तो ये बेकारी हो गया आपका वो।
सामने है मोबाइल और मैं इतना बेवकूफ़ हूँ नहीं कि फाइनल गैम्बिट लेने के बाद अपने मोबाइल को खड़ा रखूँ। यहाँ पर मैं थोड़ा अनलकी रहा, मैं गारचॉम्प लेके आऊँ जो सही नहीं है, पर हमारे पास हमारा ग्राउडॉन भी है जो मोबाइल के जी मूव आराम से झेल लेगा, अटैक प्लस टू के साथ भी झेल लेगा, प्लस थ्री के साथ, प्लस फोर प्लस फाइव तक का, मतलब फाइव सिक्स तक का झेल लेगा आराम से, प्रॉब्लम कोई होगी नहीं। बस इंतज़ अब गाइज मैं एक्चुअली इंतज़ार कर रहा था कब मैं जी मूव लगाऊँ और ये हो गया ख़त्म। अब एवं ही है सब, मेरे सारे Pokemon के पास रेस्ट है और मैक्सिमम Pokemon का है, लुकारियो के पास है, सोमफर्ड के पास है, ग्राउडॉन के पास है, मोबाइल के पास है, गेंगार के पास है, अदर देन गारचॉम्प सबके पास रेस्ट है। यहाँ पर प्रोटेक्ट ताकि जी मूव किया जाए वेस्ट, पर वहाँ से आया स्लीप टॉक। ये चालबाजी थी एक्चुअली, ये इस बंदे को पता है कि गारचॉम्प पे अब प्रोटेक्ट कंपलसरी हो चुका है और मैं इससे बहुत जल्दी बदलने वाला हूँ। मैं जो मूव चाहता हूँ अगर वो मेरे को मिल जाता है तो बदल देंगे। सामने हमने किया अपने लुकारियो को, क्योंकि ये आराम से जी मूव झेल सकता है और पाल के इस हालत, मतलब हमारा मोबाइल इस हालत में है नहीं कि वो अटैक प्लस टू झेल ले। लुकारियो ज़रूर झेल लेगा पर शायद अब ना झेल पाए, हम स्लो हैं थोड़े, और शायद अगर वाटर इम्पैक्ट आता है तो हमारा खेल खत्म। ये ये <laughs> सही नहीं था, ये आपको अटरे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था यहाँ पर, ये नूब की निशानी है। और ये आया रेस्ट और हम फिर से लड़ाई के लिए तैयार। हम बल्कअप पे बल्कअप करूँगा और उसके टीम में से कोई नहीं है, सोमफर्ड भी नहीं रुक पाएगा गाइस। लिटरली एक बार अटैक प्लस सिक्स पे पहुंच जाए, bone rush plus close combat एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन होता है। हालांकि मैं ड्रेन पंच की कोशिश कर रहा हूँ, ड्रेन पंच नहीं भी मिलता तो मेरे लिए ज़्यादा कोई प्रॉब्लम है नहीं। फोर गोट है और स्पेशल डिफेंस भी ठीक ठाक है इस Pokemon का। मैंने हर चीज़ ठीक से बारीकी से इसे बनाया है, तो मैं चाहता हूँ कि इसका सही से इस्तेमाल भी हम लोग कर पाए। बोन रश मैंने इसलिए रखा है क्योंकि काउंटर बहुत बार मतलब अर्थक्वेक को बहुत ज़्यादा डैमेज देता है। हालांकि बोन रश की एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है कभी कभी, पर लिटरली अटैक प्लस सिक्स के साथ ये अच्छा डैमेज दे देता है बेसिकली, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एबिलिटी वाले Pokemon होते हैं जो एक हिट में नॉकआउट होते नहीं, और बोन रश वहाँ पर अपना जलवा दिखा जाता है, मतलब दिखा जाता है। फॉर एग्जांपल टर्नाटोर हो या फिर फोर्ट्रेस, हालांकि फोर्ट्रेस पर ग्राउंड टाइप मूव ज़्यादा इफेक्टिव होते नहीं, पर फिर भी अच्छा खासा डैमेज दिखे जाते हैं। अब हमारा अटैक बूस्ट हो चुका है, सोमफर्ड का इन्फेस्टेशन हम पे पड़ा है और मैं जितनी ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ बल्कअप किया जाए। सोमफर्ड के पास मोल्ड ब्रेकर एबिलिटी होता है, फिर भी वो नहीं मार पाए लुकारियो को क्योंकि बल्कअप है, और हमारा Pokemon भी ग्राउंड टाइप मूव्स के अगेंस्ट कमज़ोर है और सामने एक पर एक मतलब काउंटर यूज़ किया जा रहा है, तो मैं इसे ज़्यादा समय खड़ा रख नहीं सकता, मेरे को एक बार रेस्ट लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो भाई लिटरली ये सोमफर्ड जो है एक दो बोनरस का ही डैमेज मेरे को दे देगा। मैंने एक बार बोनरस लगाया, अब मैं एक बार जी मूव लगा दूँ, स्पेशल अटैक टाइप है तो ऑब्वियसली काउंटर काम करेगा नहीं, पर क्लोज कॉम्बैक्ट ज़्यादा असरदार होता। पर रेस्ट, इसके बाद मैं रेस्ट लगाऊंगा, मेरे को लगा तो अटैक करने वाला है। अब रेस्ट लगाते हैं, मेरे को पता है हम लोग मरेंगे नहीं, ठीक है। वो भी वहाँ पर रेस्ट यूज़ करता है और हम भी रेस्ट यूज़ करते हैं। भाई आप करोगे तो हम भी करेंगे। अब गेंगार आएगा मेरे को लग रहा था, ये जैसे बदला गया, ठीक है। यहाँ पर कर्स या फिर नॉक ऑफ विलोविस की कोशिश होगी, पर अटैक इतना गजब का है ना कि अगर मेरा बोनस हिट होता है तो ओपोनेंट के गेंगार का खेल ख़त्म। अब शायद ये Pokemon बदल दे और सोमफर्ड लेके आए। अगर चालाक होगा, अगर बेवकूफ़ होगा, नूब होगा तो बदलेगा नहीं, ठीक है। जो मैंने कहा ये वही है। डूड आपने देखा हमारे पास बोन रस है और गेंगार उसके अगेंस्ट कितना ज़्यादा कमज़ोर है। ऊपर से आप सिर्फ इलेवन के के एच पी के साथ उतरे हो। स्पीड तो है आपके पास, पर सो सॉरी आपके पास एच पी कम है। मेरे ख्याल से हार्ड सूट यूज़र जैसे कि मैं हूँ, और हम लोग ज़्यादा स्पीड का मतलब ले ही नहीं सकते क्योंकि कीमती होते हैं स्पीड वाले फाइटर्स, और फाइव स्टार सिक्स स्टार करने से ज़्यादा बेहतर मैं डिफेंस पे काम कर लूँ। और मेरे पोकीमॉन्स में नेचुरली स्लो है, मेरे टीम में अदर देन गेंगार ऐसे कोई तेज़ Pokemon नहीं है। कई लोग बोलते हैं भाई मोबाइल तेज़ है, बिल्कुल नहीं, mobile actually defence and attack type है, लोग उसे स्पीड टाइप कन्वर्ट कर देते हैं, पर मेरे हिसाब से जैसे वो है उसको वैसे ही रखो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। स्पीड में भी अच्छा परफॉर्म करता है वो, ओवरऑल है, मतलब कुछ भी कर सकता है कभी भी। स्वम्फर्ड मेरा फेवरेट Pokemon है, तो उसके लिए मैं कुछ भी करूँगा, चाहे हार भी मतलब हारना ही क्यों ना पड़े। स्वम्फर्ड का हिस्सा इस्तेमाल हम लोग करेंगे, चाहे पूरा टीम ही स्लो हो जाए, पर स्वम्फर्ड बेहतरीन होना चाहिए। सामने जो बंदा है उसका मोबाइल वहाँ पर तैयार, हम लोग लगा रहे हैं जी मूव या फिर वेट किया जाए। टरानाटॉर मेरे को लगा ही था आएगा और बल्कअप हमने किया। अब मैं इस पर जी मूव लगाऊंगा। मैं जानता हूँ टरानाटॉर खतरनाक हो सकता है, कर्स के साथ भाई ये खतरनाक हो सकता है। जी मूव, ये बंदा शायद गांजा फूक के आया भाई, अर्थक्वेक, ठीक है, वही जा रहा था शायद, एस्केप कर रहा था। अभी हम लोग आपसे बात करते हैं गाइस, कई लोगों ने यही दुख जाहिर किया कि भाई हमने पार्टिसिपेट किया था गिव अवे में, पर हम लोग लकी रहे नहीं। और कंप्लेंट्स भी हैं कि भाई ये जो आपने कोड सिस्टम रखा ये भी फेयर नहीं है, क्योंकि जो सबसे पहले आएगा उसी को मिलेगा। डूड यही तो कंपटीशन था, जिसने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, नोटिफिकेशन ऑल पे किया होगा, सबसे पहले जो दौड़ के आएगा उसी को तो मिलेगा। मतलब ऐसी सारी चीज़ें होती हैं। पर हम लोग हर इवेंट में, मतलब सो सॉरी गाइस, हर गिव अवे में हम लोग एक नया तरीका ढूंढेंगे। पुराने वाले हमने कोड सिस्टम रखा, इस बार हम लोग यूज़ करेंगे ऑटो कमेंट पिकर का, जो बहुत सारे यूट्यूबर यूज़ करते हैं। हम लोग इस बार उसका यूज़ करेंगे। तो हम लोग टोटल दो दिन टाइम देंगे गिव अवे रिजल्ट ढूंढने में। इस बार मैंने दो तीन घंटे में अनाउंस किया, इस बार मैं टोटल दो दिन रुकूंगा, सारे कमेंट्स हो जाएंगे, उसके बाद हम लोग उस वेबसाइट का यूज़ करेंगे जिससे हम एक रेंडम कमेंट वो वेबसाइट चूज़ करेगा, और जो वो रेंडम कमेंट होगा उसको हम लोग वी I P one बना देंगे या फिर उसको उसके पैसे दे देंगे। एक चीज़ मैं बताऊं, मैंने जिस बंदे को अभी वी I P मतलब हमने गिव अवे का विनर बनाया, हमने उनको भी नहीं बनाया। हम वेट कर रहे हैं सब इवेंट का, जिस दिन आएगा उनको तो बनाएंगे, पर नेक्स्ट गिव अवे विनर को भी हम लोग उसी दिन बना देंगे, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। और एक्चुअली मेरा इंटेंशन ही यही है ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा Pokemon मिल जाए कम पैसे में, ठीक है। क्योंकि मेरे पास इतने तो है नहीं कि मैं आपको सौ दो सौ डॉलर दे दूँ, जितने भी हैं मैं उसी में चाहता हूँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिले। और मेरे को कोई जल्दी नहीं है, और अभी हमारे फर्स्ट गिव अवे विनर को भी कोई जल्दी नहीं है। तो देखते हैं गाइस, इस बार सब इवेंट अगर आता है तो बहुत ही अच्छी बात, अगर नहीं आता है तो भी देखेंगे एक्चुअली क्या हो सकता है, ठीक है। तो होप गाइस आपको जो World league battle है वो अच्छा लगा होगा। मेरे को पूरा जो बैटल है मेरे को सबसे अच्छा यही लगा जब उसके Darkrai का जो है डार्क वर्ड मिस हो गया। हमने बार बार उसे damn hurry up damn hurry up कहा, और ये इसीलिए कहा क्योंकि वो बंदा जो है उसी चीज़ के लिए फेमस है, और मैंने उसको बस आईना दिखा दिया। एक्चुअली ये मेरा नेचर है, मैं हमेशा बैटल में डैम और ये सब चीज़ें यूज़ करता हूँ, क्योंकि मेरा मानना ये होता है डायल जो दिया गया है वो कहीं ना कहीं ओपोनेंट को जो दिमाग होता है उसको डाइवर्ट करने में मदद करता है, एकदम उसको गुस्सा दिला जाता है और कभी कभार उसे अपना जी मूव यूज़ करने में मजबूर भी कर देता है। अगर आप ओपोनेंट का दिमाग ऐसे गर्म कर सकते हो तो आप कोई भी अच्छा मैच जीत सकते हो। लिटरली आपको लग रहा होगा कि अजीब बात है, पर ऐसा ही होता है। बड़े से बड़ा वी I P भी मतलब गुस्से में आ जाता है जब आप उसका इस्तेमाल करो। तो मैं इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ लिटरली, और मेरे लिए हमेशा अच्छा टर्नआउट होता है। ये नहीं कि मतलब मेरा जीतने का ऑप्शन ही नहीं है, मैं ऐसे ही घमंड पे damn hurry up damn hurry up ऐसे कर दूँ, नहीं, जीत रहा हूँ या फिर सिचुएशन क्लोज होगी, मैं हार रहा हूँ तब मैं ये करूँगा ताकि वो एक गलती करे और उस गलती का फ़ायदा मैं उठा लूँ। तो गाइस आपको वीडियो अच्छी लगी और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।